Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो न्यूज़ ये है कि NITI AAYOG MULTIDIMENSIONAL POVERTY INDEX over 50% Bihar poor. तो एक्चुअली में इंडेक्स क्या है और कैसे कैसे बिहार के गरीब यहाँ पे बिहार के पुअर सामने आए हैं, देखेंगे पूरी बात को। आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। फिलहाल न्यूज़ क्यों है आइए जानते हैं हम और आप कि भाई सरकार का जो थिंक टैंक है, आप जानते हैं पहले प्लानिंग कमीशन हुआ करता था, अब नीति आयोग है। नीति आयोग ने यहाँ पे रिलीज करा है पहला मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। किस लिए किया है? ताकि यहाँ पे जो नेशनल, स्टेट या फिर यूटी या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो भी पॉवर्टी का लेवल है उसे मेजर करें, जो गरीबी का लेवल है उसे मेजर करें। और जैसे ही आया इसके हिसाब से देखने को मिला कि बिहार जो है, Bihar has been adjudged as the state with the highest level of multi-dimensional poverty, uh, poverty. Bihar जो है सबसे ज्यादा यहाँ पे पॉवर्टी देखने को मिली, 51.91% स्टेट की पॉपुलेशन का ये मल्टी डायमेंशनली पुअर है। तो क्या है ये पुअर, ये भी समझेंगे, सब कुछ और आगे अच्छे तरीके से जानेंगे। थोड़ा सा UNACADEMY की एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज जानिए, बिना स्किप करे जानिए। देखिए इनका UPSC CSE Combat चलता है, 60 मिनट होते हैं, 56 क्वेश्चंस होते हैं। देखिए कोई चीज़ फ्री में है यहाँ पे जिसे लेने के लिए आप बार-बार जाते हो, लाइव टेस्ट सीरीज खरीदते हो, ये वो, तो आपको काफ़ी कुछ मिलेगा। लेकिन इसमें फ़ायदा भी है आपको, आपको मिल रही है स्कॉलरशिप। अगर आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आपको स्कॉलरशिप भी मिल रही है। अब आप कहेंगे आप पार्टिसिपेट कैसे करेंगे? देखिए पार्टिसिपेट आपको कुछ नहीं करना है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आपको वहां जाना है, आपको मेरा कोड sirf IAS use करना है और अपने आप को फ्री में Enrol करा लेना है। Enrol करने के बाद जो ये संडे आ रहा है, अभी जो संडे है दैट इज टुमारो, कल, तो कल जो संडे है दैट इज कब, 5 December को, इस दिन आपको 11 बजे से ये टेस्ट देना है लाइव। ये आपका एंड्रॉयड ऐप और वेब दोनों जगह अवेलेबल होगा और आप देख लीजिए यहाँ पे हिंदी में भी अवेलेबल है, इंग्लिश में भी अवेलेबल है। 100% स्कॉलरशिप है, रैंक 1 2 3, मतलब स्कॉलरशिप तो आपको मिलेगी ही मिलेगी। तो गो एंड ट्राई वंस। आइए वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। तो यहाँ पे देखिए पॉवर्टी इंडेक्स का एक मैप डाला हुआ है, इसमें कहता है कि बिहार जो है यहाँ पे हाईएस्ट शेयर है मल्टी डायमेंशनली पुअर का बिहार में people, while Kerala is the least, Kerala जो है वो सबसे कम है। अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा देखिए, अगर आप जो मेरे हिसाब से अगर आप थोड़ा, अ, अ, अंदाज़ा लगाओगे और आप ये देखने की कोशिश करोगे, कुछ रिलेट करने की कोशिश करोगे, तो यहाँ पे लिटरेसी का भी बहुत फ़र्क पड़ता है। जब आप पढ़े लिखे हैं तो आप जॉब कर सकते हैं, आप चीज़ों को और कर सकते हैं, कहीं ना कहीं कनेक्टेड है। लेकिन अभी फ़िलहाल यहाँ पे हम कुछ परसेंटेज देखेंगे। देखिए बिहार का 51.91 नाइन निकला है। वही जगह मणिपुर का 17.8 निकला है। ये भी एक तरह से देखें तो ज़्यादा ही है छोटी सी स्टेट के हिसाब से। तेलंगाना का अगर हम देखें तो कम है 13.7 है। वही जगह तमिलनाडु में आप देखिए 4.8 ही है और केरला में लीस्ट है 0.7। कर्नाटका 13.2, आंध्र प्रदेश 12.3, गुजरात 18.6 और राजस्थान में भी अच्छा खासा है दैट इज 29.5। लेकिन इसकी स्टेट भी काफ़ी बड़ी है। लेकिन इस हिसाब से आप देखिए यहाँ पे इन्होंने बना रखा है कि अगर 10 से कम है तो मतलब ग्रीन लाइट है, है ना। तो परसेंटेज ऑफ पुअर हुआ मल्टीडायमेंशनली पुअर, तो 10 से कम। यहाँ पे देखिए 40 से ऊपर वाला बहुत ज़्यादा आ जाता है, रेड में आ जाता है। हाँ, तो ये सब चीज़ें हैं यहाँ पे। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इंडेक्स के हिसाब से चीज़ें क्या होती हैं। देखिए इंडेक्स के हिसाब से जो झारखंड है, झारखंड जो है वो सेकंड पोजीशन पे है, जिसमें 42.16% स्टेट की पॉपुलेशन ये मल्टी डायमेंशनली पुअर है। उसके बाद आता है उत्तर प्रदेश जो कि 37.79% है, फिर मध्य प्रदेश जो कि 36.65% है, फिर आता है मेघालय दैट इज 32.67%। ये टॉप 5 सबसे गरीब सबसे पूरेस्ट स्टेट है जहाँ पे लोग रहते हैं। मीनवाइल केरला तो आप बताया मैंने आपको कि सबसे कम केरला में है, गोवा उसके बाद है 3.76, फिर आता है सिक्किम जो कहते हैं भाई 3.82% ही है यहाँ पे, और फिर आते हैं तमिलनाडु जो कहते हैं भैया 4.89% है। आखिरी में हम अगर देखें कि 5 लोवेस्ट में एक पंजाब का नाम भी है जो कि 5.5% ही है। तो देखिए उसके साथ ये कोट्टायम, कोट्टायम जो केरला के अंदर है, ये इकलौती ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जो रजिस्टर्ड हुई है जीरो पॉवर्टी में। मतलब पूरे ही कंट्री में अगर हम देखें तो zero poverty across the country ये कोट्टायम है। हमें बहुत कुछ सीखना पड़ेगा केरला से, नो मैटर छोटी स्टेट है, छोटी जगह है, हम ब-, जितनी भी बड़ी बड़ी स्टेट्स हैं हमेशा मॉडल को अच्छा है। केरला हर चीज़ में बहुत ज़्यादा अच्छा करता है। We should learn with Kerala कि इतने बड़े देश में सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट ऐसी है जिसे यहाँ पे जीरो पॉवर्टी घोषित करा गया है। इस बारे में सोचना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और डिस्ट्रिक्ट वाइज जो एस्टि-, एड-, अम, एस्टिमेशन है नेशनल एमपीआई का डिस्ट्रिक्ट वाइज, ये सिर्फ होगा क्या, इससे ये होगा ना कि आप एकदम दूर तक पहुंचोगे, आप देखोगे कि आखिरकार छोटे लेवल पे, ग्रास रूट लेवल पे क्या काम हो रहा है, है ना। तो हमें कहाँ एफर्ट्स लगाने हैं, क्या इंडिकेटर्स होंगे, क्या डायमेंशन होंगे। तो आप कहेंगे मैम ये कैसे कैलकुलेट होता होगा, MULTIDIMENSIONAL POVERTY INDEX कैसे कैलकुलेट होता होगा। देखिए इस इंडेक्स को कैलकुलेट करा जाता है। सबसे पहले तो क्या करते हैं ना कि सबसे पहले जो है सेटअप करते हैं deprivation cut offs for each indicator, कि आखिरकार मिनिमम कितनी ज़रूरत है इस किसी भी इंडिकेटर को पाने के लिए। कहते हैं ना एक मिनिमम क्राइटेरिया ले लो, that is level of achievement. Level of achievement माना जाता है कि इतना सफिशिएंट होगा एक इंसान के लिए कि वो इसके नीचे अगर जीता है, मान लो सपोज करो कि आपको 20 रुपए दिन के चाहिए, तो 20 रुपए के नीचे अगर उसको मिल रहा है तो हम उसको जो है वो गरीब मानेंगे। तो इस तरह से एक सबसे पहले एक लेवल घोषित करो, एक लेवल डिसाइड करो, हाँ, तो ये होगा।
For example individual has completed at least six years of schooling, कि मान लो बंदे ने छह साल की स्कूलिंग करी हो, है ना, तो ऐसा कट मतलब कम से कम ऐसे हम लोग जब डिसाइड करेंगे ना तो देखेंगे कम से कम यहाँ के लोग जो है वो कितने ब-, लोग ऐसे हैं जिन्होंने छह साल की स्कूलिंग करी है। तो ऐसा कट ऑफ जो होगा वो इसलिए अप्लाई होगा कि डिटरमाइन करने के लिए कि whether individual is deprived in each indicator, weights are added to each indicator as a composite metric is then used to calculate the index. तो ये हमने पूरी कहानी यहाँ पे देखी। आई होप आपको वीडियो अच्छी और नॉलेजेबल लगी होगी। If yes then do like, share and subscribe. Thank you so much for watching. Have a nice day, take care.